हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे चैनल में। आप देख रहे हैं SWARNIM BIOLOGYCLASSES और मैं Shubham Tiwari. आज हम आप लोगों के लिए एक ऐसा यूनिक वीडियो लाए हैं जिसमें IAS के Interview में पूछे गए 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और उन क्वेश्चंस का इतना अजब आंसर दिया गया है कैंडिडेट्स के द्वारा, वो भी आप देखें। लेकिन शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारा चैनल जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी प्रकार की अच्छी-अच्छी जानकारियां हम आपको शेयर करते रहें। सब्सक्रिप्शन का कोई चार्ज नहीं लगता, बिल्कुल फ्री है। नीचे की रेड कलर की बटन दबाइए। आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, यदि मैं आपकी बहन के साथ भाग जाऊं तो आप क्या करेंगे? बहुत अजीब क्वेश्चन है, ज़्यादातर कैंडिडेट्स इसमें नाराज़ हो जाएंगे, अजीब तरह से बिहेव करने लगेंगे। लेकिन आप क्या सोचते हैं? जी हाँ, अगर आप सोच लिए हों और फिर भी आपको इसका जवाब नहीं मिल रहा हो तो कैंडिडेट का आंसर सुनिए। सर, मेरी बहन के लिए आपसे अच्छा वर कोई हो ही नहीं सकता। एक बिल्ली के 3 बच्चे हैं, उनका नाम जनवरी, फरवरी और मार्च है, तो बिल्ली का नाम क्या होगा? कैंडिडेट का आंसर सुनिए, क्योंकि इसका जवाब क्वेश्चन में ही है। अगर बच्चों का नाम जनवरी, फरवरी और मार्च है तो बिल्ली का नाम क्या होगा? तो क्या है बिल्ली का नाम क्या है? एक आदमी नींद के बिना 8 दिन तक कैसे रह सकता है? जी हाँ, रह सकता है, क्योंकि आदमी रात को सोता है, दिन में नहीं, तो आराम से वो रह सकता है। क्या आप बुधवार, शुक्रवार व रविवार का नाम लिए बिना 3 लगातार पड़ने वाले दिनों के नाम ले सकते हैं? सोचिए। नहीं मिला आंसर? कैंडिडेट का आंसर सुनिए। कल, आज और कल, बीता हुआ कल, आज और आने वाला कल, ये 3 लगातार पड़ने वाले दिन हैं। अगला क्वेश्चन, अगर एक कंपनी 2 है, मतलब कंपनी का नाम 2 है और जो भीड़ है उसमें वो 3 है, तो 4 और 5 क्या होंगे?
नहीं पता चला? जी हाँ, इसमें कोई ट्रिक लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल सा आंसर है, चार और पाँच नौ होंगे। अगला क्वेश्चन, आधे सेब की तरह क्या दिखता है? आधे कटे हुए सेब की तरह क्या दिखता है? दूसरा आधा सेब। अगला क्वेश्चन, एक हत्यारे को मौत की सजा सुनाई गई, उसे तीन कमरे दिखाए गए। पहले कमरे में आग लगी है, दूसरे में बंदूकों से लैस हत्यारे हैं और तीसरे में शेर भरे हैं जिन्होंने तीन सालों से कुछ नहीं खाया। उसे क्या चुनना चाहिए? सोचिए सोचिए। चलिए कैंडिडेट का आंसर हम आपको बताते हैं। कमरा नंबर तीन, क्योंकि तीन सालों से अगर भूखे शेर हैं तो वो अब तक मर चुके होंगे। एक ही माँ से दो बच्चे एक साथ एक ही दिन पैदा होते हैं, मतलब टाइम भी सेम है, डे भी सेम है, सब कुछ एक जैसा है, लेकिन वे ट्विंस नहीं हैं, मतलब जुड़वा नहीं हैं, तो फिर क्या है? नहीं पता चला? चलिए हम आपको बताते हैं, वो ट्विंस नहीं हैं बल्कि ट्रिपलेट्स हैं, मतलब एक साथ तीन बच्चे पैदा हुए थे, न कि दो। अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तरी ध्रुव पर एक घर की चार दीवारें हैं, चारों दीवारें दक्षिण की तरफ हैं और उस घर के चारों तरफ एक भालू चक्कर लगा रहा है, तो भालू का कलर क्या होगा? नहीं समझ में आया? चलिए हम आपको बताते हैं, क्योंकि वो भालू उत्तरी ध्रुव पर है इसलिए उसका कलर सफ़ेद होगा। लास्ट क्वेश्चन, एक आदमी एक ऐसे घर में बैठा है जिसमें पूर्ण रूप से अंधेरा है, यानी वहाँ न तो लाइट्स हैं, न लैंप है, न तो कोई मोमबत्ती या और टॉर्च वगैरह हैं, तो फिर भी वो पढ़ाई कर रहा है। ऐसा कैसे हो सकता है? जी हो सकता है क्योंकि वो आदमी ब्लाइंड है, अंधा है और वो ब्रेल पढ़ रहा है, जो कि आँखों से नहीं हाथों से पढ़ा जाता है। Thank you. अगर आपको इससे संबंधित कुछ भी क्वेश्चन पूछना है तो प्लीज़ आप कमेंट करें और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और शेयर करें।